दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही सुंदर पत्तियों वाले कुछ ऐसे पौधों के बारे में बताने वाली हूँ, जिसे आप अपने कमरे में रखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं और आपके कमरे की शोभा इतनी गुना बढ़ा देते हैं कि देखते ही बनता है, जो आएगा वो ज़रूर तारीफ़ करेगा। तो इन पौधों को आप अपने रूम में ज़रूर सजाएँ और ये पौधे रूम के अंदर काफ़ी अच्छी ग्रोथ करते हैं, बहुत ही अच्छे से चलते हैं। तो सबसे पहला पौधा है क्रोटन प्लांट। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ आपको नर्सरी में मिल जाएँगी और बहुत ही सुंदर पत्तियों वाला ये पौधा होता है। ये एक इनडोर प्लांट है जो कि कमरे के अंदर बहुत ही आसानी से चल जाता है, बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है। ध्यान बस इस बात का रखना है आपको कि इसमें पानी बहुत ही कम देना है, मिट्टी मॉइस्ट रखनी है और इसे हमेशा विंडो के पास आप रखिए तो बहुत अच्छे से चलता है। अगला जो इनडोर प्लांट है जिसे आप रूम में रख सकते हैं, बहुत ही सुंदर पत्तियों वाला ये इनडोर प्लांट है। इसको एल्गोना या लिपस्टिक प्लांट भी बोला जाता है। इसकी पत्तियाँ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती हैं। इसकी पत्तियों से इसकी खूबसूरती कई गुना बढ़ जाती है। जो लीफ मैच्योर होती है वो काफ़ी डार्क कलर में हो जाती है और जो न्यू लीफ होती है वो काफ़ी लाइट कलर में होती है। आप खुद देख सकते हैं कि कितने सुंदर कलर है इनकी पत्तियों के और रेड और ग्रीन मिक्स इनका जो कलर है देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो इस पौधे को आप रूम में रख सकते हैं। ये एक हार्डी प्लांट होता है तो इस पौधे को भी आप लगा सकते हैं। परमानेंट प्लांट होता है, हमेशा आपके पास रहेगा। कटिंग से और लीफ से भी ये बहुत ईजिली ग्रो किया जा सकता है। इनकी ड्रॉफ वैरायटी भी नर्सरी में आपको बहुत ईजिली मिल जाएंगी। बहुत ही छोटे पॉट में ग्रो हो जाती हैं इनकी ड्रॉफ वैरायटी। इससे पहले भी मैंने इसका वीडियो शेयर किया है, इसकी छोटी वैरायटी भी दिखाई हुई है। और अगला जो पौधा है ये एरिका पॉम का पौधा है। इसकी भी अब कई सारी वैरायटी नर्सरी में आने लगी हैं। इसकी एक बिग लीफ वैरायटी आती है जिसे आप आउटडोर इंडोर दोनों जगह रख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा तेज़ धूप में ये अच्छे से नहीं चलता है। और एक इसकी ड्राफ्ट वैरायटी भी आने लगी है जिसे आप इंडोर रख सकते हैं। देखने में कितना खूबसूरत लगता है ये तो आप देख ही सकते हैं। और विंडो के पास अगर इसे आप रखेंगे तो बहुत ही ईजिली बहुत ही अच्छे से ये ग्रो होता है और खूबसूरती बढ़ा देता है। जिस कॉर्नर में आप रखेंगे तो उस कॉर्नर की शोभा बहुत ही गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस प्लांट को आप नर्सरी से इस समय ला सकते हैं। अगला जो पौधा है ये भी पॉम की ही एक वैरायटी होती है और इसको अम्ब्रेला पॉम बोला जाता है। इसकी लीफ भी अम्ब्रेला की तरह ही होती है, तो इसको भी आप ला सकते हैं, इंडोर में रख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और इसकी भी बिग लीफ वैरायटी आपको नर्सरी में भी मिल जाएगी। इसे आप आउटडोर भी रख सकते हैं और जो स्मॉल लीफ वैरायटी होती है उसको भी आप ला सकते हैं ड्रॉ वैरायटी को, और इसे आप रूम के अंदर रख सकते हैं। देखने में काफ़ी खूबसूरत प्लांट होता है। तो ये भी एक ऐसा पौधा है जो आपके कमरे की खूबसूरती काफ़ी गुना बढ़ा देगा। अगला जो पौधा है जिसे आप अपने बाथरूम में भी रख सकते हैं, कमरे में भी रख सकते हैं, डेफेनबीचिया प्लांट। इसकी भी आपकी कई सारी वैरायटी नर्सरी में मिल जाएंगी। इसमें कई सारे लीफ में कलर भी आते हैं। इसकी जो वाइट वैरायटी होती है बहुत ही खूबसूरत लगती है देखने में।
ये इसकी ग्रीन लीफ वैरायटी है और इसे भी आप इंडोर कहीं बाथरूम में या रूम में रख सकते हैं। अगली जो वैरायटी है, ये रोहियो प्लांट की वैरायटी है और मैंने अभी कुछ दिन पहले रोहियो प्लांट की कटिंग लगाना भी शेयर किया था और ये बहुत ही खूबसूरत पिंक में वैरायटी आई है। इसकी एक पर्पल वैरायटी भी आती है तो इसे भी आप ला सकते हैं और इंडोर में रख सकते हैं। बहुत ही सुंदर प्लांट होता है। एक पौधे से ढेरों पौधे बनकर तैयार हो जाते हैं। आप इसे टेबल पर भी रख सकते हैं और बहुत ही बंच जब बन जाता है, इसका खूबसूरत लगता है। अगला जो इंडोर प्लांट है, जो कमरे में काफ़ी खूबसूरत लगता है, वो है पोथास का और इसे आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और कटिंग से ये इजीली ग्रो हो जाता है। अगला है टेबल मधुकामिनी या मद, मिनी मधुकामिनी, ये आपको ईजिली इस समय नर्सरी में मिल जाएगा। बहुत ही सुंदर लगता है, आप इसे टेबल पर भी रख सकते हैं। राउंड शेप में इसका शेप बहुत ही खूबसूरत लगता है और इसको आप नर्सरी में मधुकामिनी के नाम से ले सकते हैं। ये भी एक बहुत ही खूबसूरत इंडोर प्लांट होता है। अगला जो खूबसूरत पत्तियों वाला पौधा है वो है संगोनियम का। इसकी ड्रॉप वैरायटी नर्सरी में आ गई है, इसे आप इस समय ला सकते हैं और रूम में आप रखेंगे तो बहुत ही सुंदर लगता है। तो ये कुछ खूबसूरत पत्तियों वाले पौधे हैं जिन्हें आप नर्सरी से ला सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें।